Hello friends, welcome to my channel cook food with Jo. Happy Rakshabandhan to all of you in advance. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल कस्टमाइज चॉकलेट की रेसिपी। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊँगी बहुत ही यूनिक कस्टमाइज Chocolate Bar की रेसिपी। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, इस रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो कस्टमाइज चॉकलेट बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कंपाउंड चॉकलेट। यहाँ पे मैंने वाइट कंपाउंड चॉकलेट लिया है। कंपाउंड चॉकलेट आपको किसी भी सुपर स्टोर या ग्रॉसरी स्टोर में भी बहुत ही आसानी से मिल जाएँगे। साथ ही मैंने यहाँ पे डार्क कंपाउंड चॉकलेट भी लिया है और उसके साथ में थोड़ा सा मिल्क कंपाउंड चॉकलेट को भी मैंने मिक्स किया है। आप चाहें तो पूरा डार्क कंपाउंड चॉकलेट ले सकते हैं या चाहें तो मिल्क कंपाउंड चॉकलेट भी ले सकते हैं। तो अब बारी है कंपाउंड चॉकलेट को मेल्ट करने की। तो इसे मेल्ट करने के लिए दो ऑप्शन है, या तो आप इसे डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप इसे माइक्रोवेव में भी थर्टी थर्टी सेकेंड्स के इंटरवल में रख के मेल्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं डबल बॉयलर मेथड का यूज़ करके इसे मेल्ट कर रही हूँ। डबल बॉयलर मेथड में आपको ध्यान रखना है कि नीचे का जो पानी है वो चॉकलेट में बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए, वरना जो चॉकलेट है वो ख़राब हो जाएगी। एंड यू कैन सी कि डबल बॉयलर मेथड में भी चॉकलेट बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाती है। तो Chocolate Bar बनाने के लिए आपको इस तरीके का बार का मोल्ड चाहिए। तो यहाँ पे मैं सिलिकॉन मोल्ड का यूज़ कर रही हूँ। आप सिलिकॉन या प्लास्टिक किसी भी तरीके के चॉकलेट मोल्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं इस चॉकलेट को बनाने के लिए। तो अब हमें मोल्ड में चॉकलेट को फिल करना है। यहाँ पे मेरी जो चॉकलेट है वो हल्की सी थिक हो गई है। अगर चॉकलेट थिक हो जाती है तो आप चाहें तो इसे वापस से थोड़ा सा मेल्ट कर सकते हैं, बट इतनी थिक चॉकलेट भी आराम से मोल्ड में सेट हो जाती है। तो इस तरीके से स्पून से हम थोड़ा थोड़ा सा चॉकलेट को स्प्रेड करते हुए अच्छे तरीके से मोल्ड में इसे फिल कर लेंगे। तो चॉकलेट को मोल्ड में फिल करने के बाद आपको इस तरीके से मोल्ड को थोड़ा सा टैप करना है ताकि इसमें जो एयर बबल्स हो वो निकल जाए, चॉकलेट इवनली मोल्ड में स्प्रेड हो जाए। अब इसे हमें फ्रिज में 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ना है। तो जब तक चॉकलेट फ्रिज में सेट हो रही है तब तक मैंने वाइट कंपाउंड चॉकलेट को भी मेल्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे तरीके से मेल्ट हो गई है। तो आप इस तरीके का पाइपिंग बैग यूज़ कर सकते हैं चॉकलेट को फिल करने के लिए, या आप घर में ही पाइपिंग बैग को बना के ले सकते हैं। बस इसमें हमें डेढ़ से दो स्पून चॉकलेट ही फिल करना है, ज़्यादा चॉकलेट इसमें फिल करने की ज़रूरत नहीं है। आप मेरे पुराने चॉकलेट के वीडियोस में जाके देख सकते हैं कि आप होममेड पाइपिंग बैग कैसे बना सकते हैं। तो बस इतनी चॉकलेट इनफ है पाइपिंग बैग में। तो कस्टमाइज मैसेज वाली चॉकलेट बनाने के लिए आपको इस तरीके का लेटर्स का मोल्ड इस्तेमाल करना है। ये मोल्ड बहुत ही आसानी से आपको किसी भी शॉप या सुपरमार्केट में मिल जाएँगे। तो आपको चॉकलेट में जिन जिन लेटर्स की ज़रूरत है आप उसमें चॉकलेट को फिल करके ले सकते हैं।
तो इस तरीके से अगर कहीं पे एक्स्ट्रा चॉकलेट लग गई है तो आप उसे नाइफ़ की मदद से रिमूव कर सकते हैं और आप ये स्टेप चॉकलेट के सूखने के बाद भी कर सकते हैं। तो इसे भी हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे या 2 मिनट के लिए आप इसे फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। तो 10 मिनट बाद मैंने चॉकलेट को फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। अब इसे हमें डीमोल्ड करना है। तो इसे डीमोल्ड करने के लिए आप इस चॉकलेट मोल्ड को पलट के इसे इस तरीके से स्लोली ऊपर की तरफ़ खींच सकते हैं और बहुत ही आसानी से ये चॉकलेट डीमोल्ड हो जाती है। और आप देख सकते हैं कि हमारा डार्क चॉकलेट कंपाउंड बनके एकदम तैयार है। अगर इसमें कुछ एक्स्ट्रा चॉकलेट साइड्स में लगी हुई है तो आप उसे हाथ से या नाइफ़ की मदद से रिमूव कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही सुंदर सा चॉकलेट मोल्ड तैयार हुआ है। तो अब हमने ये जो लेटर्स रेडी किए थे उसे भी हम मोल्ड से रिमूव कर लेंगे। तो अब हमें एक एक चॉकलेट को लेके उसके पीछे हल्की सी गर्म चॉकलेट को लगा के इसे चॉकलेट में स्टिक कर देना है। एंड फाइनली हमारी कस्टमाइज राखी की स्पेशल चॉकलेट बनके तैयार है। तो इसी तरीके से आप किसी भी ओकेजन के लिए कस्टमाइज चॉकलेट्स को घर में बना के तैयार कर सकते हैं। तो अब हमने ये जो वाइट चॉकलेट मेल्ट की थी, इसे भी हम मोल्ड में फिल कर लेंगे। अब देख सकते हैं कि चॉकलेट बहुत ही अच्छे तरीके से मेल्ट हुई है। अगर आप एकदम फ्रेश चॉकलेट का इस्तेमाल करते हैं तो चॉकलेट बहुत ही अच्छे से मेल्ट होती है। और ध्यान रखिए कि चॉकलेट में बिल्कुल भी पानी नहीं लगना चाहिए, अदरवाइज़ चॉकलेट ख़राब हो जाएगी। तो चॉकलेट को मोल्ड में फिल करने के बाद इसे इस तरीके से टैप कर लेंगे ताकि एयर बबल्स निकल जाएँ और चॉकलेट इवनली सेट हो जाए। तो इसे अब हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो 10 मिनट बाद चॉकलेट को फ्रिज से निकाल के इसे इस तरीके से पलट के मोल्ड को ऊपर की तरफ़ खींचते हुए चॉकलेट को मोल्ड से रिमूव कर लेंगे। And wow, you can see हमारी बहुत ही ब्यूटीफुल सी वाइट चॉकलेट तैयार है। तो मैं आपको एक दूसरा तरीका बताती हूँ चॉकलेट लेटर्स बनाने के लिए। तो अगर आपको कोन में भर के इसे नहीं रेडी करना तो आप इस तरीके से स्पून की मदद से चॉकलेट को लेटर्स के ऊपर स्प्रेड कर सकते हैं। तो जिन जिन लेटर्स की आपको ज़रूरत है उस उस जगह पे आप स्पून की मदद से थोड़ी थोड़ी सी चॉकलेट को डाल के उसे अच्छे तरीके से स्प्रेड कर सकते हैं। तो मोल्ड में चॉकलेट डालने के बाद इस तरीके से नाइफ़ की मदद से आप चॉकलेट को लेटर्स के अंदर अच्छे तरीके से फिल कर सकते हैं और इस तरीके से जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है उसे आप रिमूव कर सकते हैं। इस मेथड में मोल्ड थोड़ा सा डर्टी दिखने लगता है, बट इसमें आपको अलग से कोन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस तरीके से इसे रेडी करके इसे फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो रेडी चॉकलेट लेटर्स को मोल्ड में से रिमूव कर लेंगे एंड सेम मेथड का यूज़ करते हुए इन लेटर्स को चॉकलेट में स्टिक कर लेंगे। तो लीजिए हमारी वाइट कस्टमाइज चॉकलेट बनके तैयार हो गई है।
तो आज की हमारी थर्ड कस्टमाइज चॉकलेट बनाने के लिए आपको या तो इस तरीके के कलरफुल स्प्रिंकल चाहिए तो आप किसी भी तरह के कलरफुल स्प्रिंकल को यूज़ कर सकते हैं। तो हम सेम चॉकलेट मोल्ड का इस्तेमाल करेंगे इसे बनाने के लिए। इसमें हम ये जो कलरफुल स्प्रिंकल्स हैं, उसे बीच बीच में इस तरीके से स्प्रेड कर देंगे। तो आप इसे जितना कलरफुल बनाना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप इसमें स्प्रिंकल्स डाल सकते हैं। बस इसमें अब हम रेडी की हुई वाइट चॉकलेट डाल देंगे। और चॉकलेट डालने के बाद इसे हम वापस से टैप कर लेंगे ताकि चॉकलेट अच्छे तरीके से सेट हो जाए। तो अब इसके बाद चॉकलेट के बैक साइड में भी हम थोड़े से स्प्रिंकल्स डाल देंगे ताकि ये दोनों साइड से कलरफुल दिखे। इसे एक बार वापस से हल्का सा टैप कर लेंगे और इसे अब 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो चॉकलेट अब अच्छे तरीके से सेट हो गई है तो वापस से हम मोल्ड को उल्टा करके मोल्ड को ऊपर की तरफ़ खींचते हुए चॉकलेट को मोल्ड में से डीमोल्ड कर लेंगे। एंड वाव, हमारी बहुत ही ब्यूटीफुल सी कलरफुल चॉकलेट बन के तैयार है। बिना किसी कलर को यूज़ किए हुए ये कलरफुल चॉकलेट बहुत ही आसानी से बन जाती है। एंड you can see ये जो छोटे छोटे से स्प्रिंकल्स थे वो मेल्ट होने के बाद इस चॉकलेट में बहुत ही अच्छे तरीके से स्प्रेड हो गए हैं और ये बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहे हैं। तो लीजिए, हमारी आज की तीनों कस्टमाइज चॉकलेट बनके तैयार है and you can see these chocolate are looking amazing and इन्हें देख के कोई बता भी नहीं सकेगा कि आपने इन चॉकलेट्स को घर में रेडी किया है। एंड आपने देखा कि इन चॉकलेट्स को घर में आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बस आपको एक दो मोल्ड्स घर पे रखना होगा जिनकी मदद से आप इन चॉकलेट्स को आसानी से घर में बना पाएँगे। तो इस फेस्टिव सीज़न में आप लोग भी घर पे इस कस्टमाइज चॉकलेट की रेसिपी को ट्राई कीजिए and surprise your loved one with these amazing chocolates.
तो गाइस ये थी हमारी आज की रेसिपी कस्टमाइज चॉकलेट की। I hope आप लोगों को आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो इस Rakshabandhan में या आगे आगे, आगे आने वाले सारे फेस्टिवल में आप लोग भी इस यूनिक चॉकलेट की रेसिपी को घर में ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आप भी घर में इन चॉकलेट को बनाइए एंड अपने लव्ड वन को दीजिए प्यारा सा सरप्राइज़। तो चलिए वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। तो जल्दी मिलेंगे हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.